हेलो दोस्तों, तो आप सबका स्वागत है मेरे चैनल vicky sinha vlogs में। तो आज हम बात करने वाले हैं टाटा नेक्सॉन की फेसलिफ्ट और BREZZA की जो फेसलिफ्ट आई थी उसके बारे में थोड़ा सा स्मॉल कंपैरिजन करने वाले हैं। तो अगर इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियोस को एंड तक जरूर देखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। शुरू करते हैं हम इस वीडियो को। तो आपको पता ही है जो नेक्सॉन की जो फेसलिफ्ट है वो कुछ ही दिनों में बस लॉन्च होने वाली है फोर्टीन सितंबर तक, और BREZZA ऑलरेडी लॉन्च हो चुकी है। तो इसकी जो छोटी सी कंपैरिजन वो हम शुरू करने। तो नेक्सॉन के इंजन से स्टार्ट करते हैं हम। अगर इन दोनों के इंजन की बात कर ले तो आपको नेक्सॉन में ग्यारह सौ निन्यानवे सीसी का three cylinder turbo charge engine देखने को मिलता है, जबकि BREZZA की बात करें तो उसमें आपको चार चौदह सौ निन्यानवे सीसी का फोर सिलेंडर नेचुरल इंजन आपको देखने को मिलता है। नेक्सॉन आपको डीजल में भी मिल जाती है, बट आपको BREZZA जो है वो डीजल में नहीं मिलती है। पावर की बात करें तो नेक्सॉन में आप एक सौ अट्ठारह का पावर मिलता है, जो कि 170 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। वहीं पे अगर हम BREZZA की बात कर ले तो उसमें आपको 103 bhp की पावर और 138 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिल जाता है। व्हील बेस की बात कर ले तो आपको नेक्सॉन में चौबीस सौ अंठानवे एम एम का व्हील बेस मिलता है, जबकि BREZZA में आपको 2500 mm का व्हील बेस देखने को मिलता है। बूट की बात कर ले तो नेक्सॉन जो नई वाली उसमें थोड़ा सा बूट काफ़ी इंक्रीज भी हुआ है, जो अब 382 लीटर्स का बूट आपको देखने को मिल जाएगा, जबकि BREZZA में आपको 328 लीटर्स का ही बूट स्पेस आपको देखने को मिलता है। तो इसमें आप देख सकते हैं जो नेक्सॉन है उसमें बूट काफ़ी अच्छा ज़्यादा। अगर हम ग्राउंड क्लियरेंस की बात कर ले, नेक्सॉन में 208 mm का मिलता है, जबकि BREZZA में एक सौ अंठानवे ही mm का देखने को मिलता है, मतलब 20 mm आप जो है नेक्सॉन में वो ज़्यादा देखने को मिलता है, तो वो ज़्यादा थोड़ी सी कैपेबल हो जाती है ऑफ रोडिंग के टाइम। अगर हम फ्यूल टैंक की बात कर ले तो आपको नेक्सॉन में 44 लीटर्स का मिलता है, जबकि BREZZA में आपको 48 लीटर्स का देखने को मिलता है। हम वहीं पे अगर टायर साइज की बात करें, दोनों में ही आपको 16 इंचेस के अलॉय व्हील देखने को मिल जाते हैं टॉप एंड मॉडल में। अगर हम उसकी लेंथ की बात कर ले तो आपको उनतालीस सौ पंचानवे एम एम की लेंथ मिलती है आपको नेक्सॉन में, BREZZA में भी आपको सेम ही देखने को मिल जाती है। अगर हम हाइट की बात कर ले तो आपको नेक्सॉन में 1620 mm का आपको हाइट मिलती है, जबकि आपको जो नेक BREZZA है उसमें आपको सोलह सौ पचासी एम का देखने को मिलता है, मतलब कि आप 65 mm जो है वो हाइट थोड़ी सी ज़्यादा मिल जाती है BREZZA में। अगर हम इन दोनों की विड्थ की बात करें तो नेक्सॉन में आपको विड्थ मिल जाती है अट्ठारह सौ चार एम एम का, जबकि आपको BREZZA में सत्रह सौ नब्बे एम एम का ही देखने को मिलता है। तो आप देख सकते हैं जो चौड़ाई है वो नेक्सॉन में ज़्यादा मिल जाता है, इसलिए आप उसमें जो है कि बंदे थोड़ी सी कंफर्टेबल सिटिंग मिल जाती है। अगर हम इस इन दोनों की प्राइस की बात कर ले तो आपको इन दोनों में ही आपको आठ लाख पचास हज़ार रुपये एक्स शोरूम से स्टार्ट होते हैं नेक्सॉन, जबकि BREZZA जो है वो आठ लाख उनतीस हज़ार एक्स शोरूम से स्टार्ट होती है। तो ये थी मेरी छोटी सी कंपैरिजन वीडियो। वीडियो कैसी लगे प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching my video.